हेलो दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है Sleepy Classes में। और आज हम एमसीक्यूज़ लेके आए हुए हैं, एमसीक्यूज़ रिपोर्ट्स और इंडेक्स से रिलेटेड, क्योंकि हमने कमेंट सेक्शन पे देखा था कि आप रिपोर्ट्स और इंडेक्स से रिलेटेड एमसीक्यूज़ चाहते थे, तो हम आपके लिए वो अवेलेबल कर दिए हैं। चलिए पहले क्वेश्चन पे आते हैं। पहला क्वेश्चन है कि the international trade union confederation जो है आईटीयूसी, वो 2006 में बना था। दूसरी स्टेटमेंट है कि India was the least performing of the 10 countries. तो इसमें से कौन से दोनों स्टेटमेंट्स करेक्ट हैं? 1, 1 and 2, none of the above. तो इसका सही आंसर क्या है? 1 एंड 2। ऑलराइट, तो जो आईटीयूसी है वो 2006 में बना था और ये ब्रसेल बेल्जियम बेस्ड ऑर्गेनाइजेशन है और इंडिया जो है इसका मेंबर है, India is the member of it. तो आईटीयूसी ने जो कहा है वो ये कहा है कि 85% तक वायलेशन होती है। अब ये वाला जो पॉइंट है ये EPFO के पर्सपेक्टिव से बहुत इंपॉर्टेंट है, वो इसलिए कि राइट टू स्ट्राइक, ठीक है जी, वायलेशन किस किस चीज़, किस किस चीज़ की हुई है? राइट टू स्ट्राइक की हुई है, डिनाई किया गया है फ्रीडम ऑफ स्पीच, वर्कर्स जो कि वायलेंस पे एक्सपोज किए गए हैं, जिनकी मार पिटाई होती है, ठीक है, उनको जस्टिस का भी एक्सेस नहीं दिया गया है और ये 85% तक वायलेशन है। तो इससे और भी आपके क्वेश्चंस निकल के आते हैं पॉलिटी के, और आपको वो होमवर्क क्या है, आपको पढ़ना है directive principle of state policies, right, और आपको फ्रीडम ऑफ स्पीच है तो राइट टू हमारे जो जनरल राइट्स आते हैं वो भी आपको आज रिवाइज करने हैं। देखिए होमवर्क जितना करेंगे इस टाइम पे, the more you sweat in peace the less you bleed in war, और examination is like a war, और उसको जीतने के लिए रिवीजन और होमवर्क करना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है जी। तो रैंकिंग जो है वो ग्लोबल राइट इंडेक्स के पैमाने पे होती है और टोटल 97 मैट्रिक्स होते हैं। अगर आप वैसे तो एग्जामिनेशन में ये टोटल 97 मैट्रिक्स नहीं पूछेंगे, लेकिन अगर आपको थोड़ा सा इंटरेस्ट है इसमें तो आप गूगल कर सकते हैं। चलिए अपने अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अगला क्वेश्चन है, ये एक रिपोर्ट है, जो क्या रिपोर्ट का नाम है, tackling COVID nineteen youth employment crisis in Asia and Pacific, ठीक है जी। तो ये रिपोर्ट किसने रिलीज़ करी है? हमारे पास ये ऑर्गेनाइजेशन के नेम्स हैं, International Labour Organization and Asian Development Banks, BRICS, Government of Singapore, Ministry of External Affairs India. तो इसका सही जवाब क्या है? इसका सही जवाब है International Labour Organization and Asian Development Bank. देखिए जी, जहाँ पे भी आपको आईएलओ दिखता है या उससे रिलेटेड कोई भी ऐसी रिलीज़ की गई है रिपोर्ट, वो बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है किसके पर्सपेक्टिव से, EPFO exam के पर्सपेक्टिव से, राइट जी। इसके बारे में थोड़ा और जानते हैं।
तो रिपोर्ट कहती है जो तेरह कंट्रीज़ हैं उसमें एक से डेढ़ करोड़ जो यूथ है, यूथ, उन्होंने अपनी जॉब लूज़ करी है। किस टाइम पे? कोविड नाइन्टीन के टाइम पे। और सबसे ज़्यादा किस कंट्री की है? वो पाकिस्तान जो है वो लीड करता है, most number of job lost Pakistan leading number पे है। और जो इसने एक और प्रिडिक्ट किया है कि जो एम्प्लॉयमेंट रेट है इंडिया का वो thirty two point five percent, thirty two point five percent तक बढ़ जाएगा। तो ये इसके तीन पॉइंट्स हैं। ठीक है जी, अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अगला क्वेश्चन है कि एक्सपोर्ट प्रिपेयर्डनेस इंडेक्स 2020 जो है वो कौन रिलीज़ करता है? ठीक है जी, तो NITI Aayog, ministry of commerce and trade, competition commission of India, reserve bank of India. तो इसका सही आंसर क्या है? इसका सही आंसर है नीति आयोग। देखिए जी, जो भी सरकारी ऑर्गेनाइजेशन है हमारी, अगर वो कोई रिपोर्ट या इंडेक्सेस देते हैं तो उसका इम्पोर्टेंस बहुत बढ़ जाता है एग्जामिनेशन पर्सपेक्टिव से। ठीक है जी, तो ये क्या है बेसिकली, एक्सपोर्ट जो होता है कौन-कौन से स्टेट्स करते हैं उसके पैमानों पे कौन-कौन टॉप कर रहा है। तो गुजरात जो है वो इस इंडेक्स के हिसाब से नंबर वन पे है, फॉलोड बाय महाराष्ट्र, तमिलनाडु। तो ये जो स्टेट्स हैं ये सी फेसिंग है, मतलब कि यहाँ पे पोर्ट्स हैं। ठीक है जी, ये एक कैटेगरी हो गई। और जो लैंडलॉक स्टेट्स हैं उसमें राजस्थान ने टॉप किया हुआ है। तो गुजरात जो है वो सी फेसिंग पे आ गया, लैंडलॉक पे राजस्थान आ गया। और हिमालयन स्टेट्स में उत्तराखंड टॉप करता है। ठीक है जी, ये तीन आ गए। और जो पिलर है, पिलर्स मतलब इंडेक्स के कौन से पैमाने हैं जिस पे ये आया हुआ है, रिलीज़ करा है, उसमें आप देखते हैं कि स्टेट्स की विभिन्न पॉलिसी क्या है, एक्सपोर्ट इकोसिस्टम कितना अच्छा है उनका, और बिजनेस इकोसिस्टम कितना बढ़िया है, और एक्सपोर्ट परफॉर्मेंस। तो ये चार इंडेक्स हैं जिसके ऊपर ये रिपोर्ट रिलीज़ होती है। चलिए अब अगले क्वेश्चन पे आते हैं। कमाथ पैनल जो है वो किस चीज़ से रिलेटेड है? Rising NPA in public sector banks, loan restructuring due to COVID nineteen, new RBI monetary policy, none of the above. तो देखिए जी, इसका जो जवाब है वो क्या है? B, loan restructuring due to COVID nineteen. देखिए कोरोना का काल था 2020, जो पूरा हमारा कोरोना के टाइम पे आया, तो हमारे जो जीएस के, जीएस के या करंट अफेयर्स के क्वेश्चन हैं वो भी कोविड से बहुत रिलेट करेंगे, चाहे वो इकोनॉमी हो, पॉलिटी हो, सोशल बैकग्राउंड हो, काफ़ी ज़्यादा करेंगे। ठीक है जी, तो बेसिकली क्या है कि कमात पैनल जो है, ये कमात जी जो हैं वो former chief of the new development bank थे। ठीक है जी, और इन्होंने आरबीआई को सबमिट करी थी और सबमिट क्या करी थी? लोन रिकवरी। अब कोरोना के टाइम पे हमने देखा कि लोन के लिए काफ़ी ज़्यादा हमें छूट दी गई थी, इनकम टैक्स भरने के लिए भी काफ़ी छूट दी गई थी, क्योंकि कर-, कोरोना के टाइम पे सारा का सारा देश वो लॉकडाउन में था। ठीक है जी, तो लॉकडाउन में हमारी इकॉनमी बहुत डाउन गई थी, लेकिन लोन रिकवरी के लिए इन्होंने ये कहा था कि प्री कोविड, प्री कोविड मतलब कोविड से पहले फाइनेंशियल स्टेट देखनी है कंपनी की, कि वो अगर उन्होंने कोई लोन लिया है तो वो एन पी ए में तो नहीं आ रहा है। ठीक है जी, अगर एन पी ए में आ रहा है तो उसी हिसाब से उसकी रिकवरी होगी, और अगर उनकी पेमेंट बिल्कुल ठीक चल रही है तो उनको जो आप थोड़े से कंसेशन दे रहे हैं वो इसी हिसाब से हो गए। तो कमत पैनल इस बारे में बात करता है। और इ-, अ, कमत पैनल ने ये भी बोला था कि पैंडमिक की वजह से textiles, wholesale trade, road and engineering ये काफ़ी ज़्यादा अफेक्टेड हुए थे, राइट। चलिए अब अगले क्वेश्चन पे आते हैं हम। अगला क्वेश्चन है कि which city has topped the global, global है, ग्लोबल स्मार्ट इंडेक्स 2020। ठीक है जी, ग्लोबल पे आया, ज़्यादा स्पेसिफाई कर रहा हूँ मैं। तो इसमें क्या है, सिंगापुर, हैदराबाद, ऑकलैंड, न्यूयॉर्क। तो इसका सही जवाब क्या है? इसका सही जवाब है सिंगापुर। ठीक है जी, इसके बारे में थोड़ा सा जानते हैं। तो ये जो इंडेक्स है ये institute for management development along with Singapore University, Institute for Management Development और सिंगापुर यूनिवर्सिटी ने रिलीज़ करा है। ठीक है जी, ग्लोबल स्मार्ट इंडेक्स 2020, और टोटल 109 सिटी को रैंक किया गया था। ठीक है जी, जिसमें कि सिंगापुर टॉप पे है। और हैदराबाद, ये क्योंकि इंडिया का भी आया था तो इंडिया का सिर्फ एक ही आया है। हैदराबाद जो है उसका एटी फिफ्थ रैंक आ गया है और 2019 में उसका 67 रैंक आ गया था। ठीक है जी, तो हम नीचे आए हैं इस रैंकिंग में। ठीक है जी, चलिए अब अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अगला क्वेश्चन है कि हेल्थ इन इंडिया रिपोर्ट जो है वो कौन रिलीज़ करता है? Health in, health in India कौन रिपोर्ट कौन रिलीज़ करता है? तो इसका सही जवाब क्या है? नहीं जी, एम्स नहीं है, मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ नहीं है, नीति आयोग भी नहीं है, ये ministry of statistics and programme implementation है। तो जनरली हम देखते हैं कि हेल्थ इन इंडिया है तो जी मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ या एम्स या ये हो सकता है या ज़्यादा से ज़्यादा नीति आयोग, बट नहीं जी, इसका ministry of statistics and programme implementation ही है। और इस बार जो रिपोर्ट थी उसका बेसिक, अ, जो ऑब्जेक्टिव था वो ये था कि इंडिया के हेल्थ सेक्टर के रिलेटेड क्वांटिटेटिव डाटा करना है। लेकिन इस बार रिपोर्ट में एक नया क्लॉज भी डाला था, वो ये था कि health of religious community, religious community का मतलब क्या हुआ? हिंदूज, हिंदूज, सिख्स, फिर जैन्स, ठीक है जी, हमारे कंट्री में बहुत ज़्यादा रिलीजन है, इनके ऊपर ज़्यादा फोकस है कि रिलीजियस कम्युनिटी के खान पान रहन सहन में क्या है जिसकी वजह से हेल्थ के जो पैमाने हैं वो डिसाइड होते हैं, ठीक है जी। कोलेस्ट्रॉल हो गया, बीपी हो गया, फिर आपके बाकी भी काफ़ी ज़्यादा फैक्टर्स हैं वो डिसाइड करता है, राइट। चलिए अब अगले क्वेश्चन पे आते हैं। तो अगला क्वेश्चन है कि कौन सी यूनिवर्सिटी ने टॉप किया है in the filing of highest patents in a year, ठीक है जी। तो पेटेंट क्या होता है? पेटेंट होता है जैसे आपने कोई चीज़ बनाई, कोई चीज़ इन्वेंट करी और आपने उस पर अपना हक ले लिया, मतलब कि इसमें मेरा हक है, और उस पर कॉपीराइट भी बन जाता है और बहुत सी चीज़ें होती हैं, वो पेटेंट एक्ट के अंडर आता है। लेकिन इसके बारे में अगर आपको पढ़ना है तो आप गूगल पे जाके प्रॉपरली पढ़ सकते हैं, क्योंकि पेटेंट्स जो है एक पूरा एक एक्ट है और ये इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट से भी रिलेटेड है, तो आप इसको पढ़ सकते हैं, ठीक है जी। तो हाईएस्ट पेटेंट जो है वो कौन सी यूनिवर्सिटी ने करा है? अब यूनिवर्सिटी के बारे में इसलिए आ रहा है कि वहाँ पे रिसर्च काफ़ी चलती है, वहाँ पे रिसर्च जब चल रही होती तो नए नए चीज़ें डिवाइस होती हैं और उस पर पेटेंट क्लेम करते हैं। तो इसका सही आंसर क्या है? इसका सही आंसर है चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी। ये इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है जी। अब चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी बेसिकली चंडीगढ़ में है ही नहीं, ये आती किस में है? पंजाब में, और ये चंडीगढ़ से अराउंड thirty two thirty five kilometres दूर है, और पंजाब यूनिवर्सिटी चंडीगढ़ में आती है, ठीक है जी। तो अब इसकी थोड़ी सी एक्सप्लेनेशन पे आते हैं। तो इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी एनुअल रिपोर्ट जो है वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इंडिया देती है, ठीक है। इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी एनुअल रिपोर्ट जो है वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया देती है। चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी ने 336 पेटेंट्स इस बार फाइल करे थे, ठीक है जी। और स्टेट्स के अगर इसमें आए कि रिसर्च और इनोवेशन में, तो पंजाब ने टॉप किया हुआ है, वो टॉप टेन स्टेट्स में टॉप किया हुआ है, ठीक है जी। तो अगले क्वेश्चन पे आते हैं। तो अगला क्वेश्चन है फ्यूचर ऑफ जॉब्स रिपोर्ट जो है वो कौन सी ऑर्गेनाइजेशन ने किया हुआ है? तो हम जवाब देने से पहले आपके लिए और होमवर्क है, आपको किस किस ऑर्गेनाइजेशन के बारे में पढ़ना है आज। United Nations, World Bank, International Monetary Fund, World Economic Forum, ठीक है जी। क्योंकि इनमें से लाइक हमेशा मतलब सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट चांसेस रहते हैं कि आपको इनसे रिलेटेड क्वेश्चंस आएंगे ही आएंगे। तो वो बेवकूफ़ी ही हुई कि आप इनके बारे में नहीं पढ़ रहे हैं, तो ये आपका होमवर्क है, ठीक है जी। इसका सही आंसर क्या है? इसका सही आंसर है वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम।
ठीक है जी। तो वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम ने थर्ड एडिशन करा था फ्यूचर ऑफ जॉब्स रिपोर्ट 2020, ये हर बार करता है। इस बार थर्ड एडिशन 2020 में था। और क्योंकि इस बार क्यों ये इतना ज़्यादा स्पेशल हो गया, क्योंकि कोविड नाइन्टीन की वजह से इस रिपोर्ट में कहा है कि 85 मिलियन जॉब्स जो हैं, ठीक है जी, वो डिस्टर्ब होंगी। डिस्टर्ब मतलब या तो ख़त्म हो जाएंगी या उनको प्रॉब्लम आएगी। 85 मिलियन जॉब 2025 तक, तो मतलब हमारी इकोनॉमी में काफ़ी ज़्यादा चेंजेस आने वाले हैं और कुछ अच्छे नहीं आने वाले because of this one pandemic. ठीक है जी। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। तो India has been ranked dash position in climate performance index, ठीक है जी, climate performance index 2021 for the second year. तो इसका कौन सा रैंक आया है हमारे इसमें? इसका है हमारा रैंक 10वां रैंक, ये है इसका आंसर। इसके बारे में जानते हैं। तो जी CCPI जो है वो एक non profit, non profit German watch dog है, उन्होंने रिलीज़ करी थी। ठीक है जी, एक non profit German watch dog है। किसके साथ कॉपरेशन किसके साथ की थी? Climate institute and climate action network के साथ इन्होंने कोलैबोरेट करके ये रिलीज़ करी थी। और ये एक इंडिपेंडेंट मॉनिटरिंग टूल है, इसमें कोई मतलब कोई गवर्नमेंट वगैरह इससे रिलेटेड नहीं है। ठीक है जी। तो ये क्या देखती है? ये देखती है कि हर कंट्री के क्लाइमेट पॉलिसी देखती है, ठीक है जी, कि, कि किस कंट्री की क्लाइमेट पॉलिसी कैसी। जैसे फॉर एग्जांपल अभी इंडिया ने रिसेंटली भारत स्टेज 4 से सीधे भारत स्टेज 6 पे जाने की तैयारी करी। ठीक है जी, फिफ्थ को हमने निकाल दिया, तो मतलब हमारी एमिशन पॉलिसीज़ देखती है फिर, और हमारा जो current level of green house gases emission है वो देखती है, एनर्जी यूजेज देखती है कि कितना यूज़ कर रहे हैं, और जो हमारे जो 2030 तक क्या टारगेट्स हैं हमारे रिलेटेड टू क्लाइमेट, ठीक है जी, वो भी है। और हमारे खुद के जैसे हर कंट्री के कुछ ना कुछ होते हैं, हमारे भी एस डी जी गोल्स हैं, उसमें क्या क्या है, ठीक है जी। तो उससे रिलेटेड फिर हमारी ये रिपोर्ट आती है, तो जिसमें इस इंडिया को टेंथ रैंक दिया था, which is quite good. Okay जी, तो नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कौन से कंट्री ने highest number of newborn babies हुए थे, कौन सी, फर्स्ट जनवरी 2021 को। ठीक है जी, तो चाइना है इसका आंसर, साउथ अफ्रीका है, इंडिया है या ब्राज़ील? जी हाँ, इसका सही आंसर है इंडिया। अब ये वाली, ये वाला क्वेश्चन कहाँ से आ गया?
वो इसलिए आया कि ये जो रिपोर्ट है वो रिलीज़ कौन करता है? United Nations Children Fund release करता है। तो इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन इसकी रिपोर्ट डाली है। और वो ये भी देखता है कि कौन से बच्चे किस टाइम पे कहाँ कौन सी कंट्री में हो रहे हैं, ठीक है जी। तो total three lakh seventy one thousand five hundred babies born हुए थे न्यू ईयर के दिन, ठीक है जी। तो ये इंपॉर्टेंट है। तो हमें कमेंट सेक्शन में बताइए कि आपको ये जो इंडेक्सेस और रिपोर्ट्स हैं इसके रिलेटेड अगर आपको और क्वेश्चंस चाहिए तो हम वेरियस वीडियोस बना सकते हैं इस पर। कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताइए कि आपको किस चीज़ से रिलेटेड करंट अफेयर से चाहिए, क्योंकि हमारी कोशिश रहेगी कि आपकी लास्ट मिनट रिवीजन में इंपॉर्टेंट चीज़ें कवर हो जाएं। Thank you so much, have a nice day.